आजकल आप इंटरनेट पे देखोगे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि यूएसए का फेसलेस चैनल बनाओ, महीने के लाखों रुपए कमाओ। तो मैंने जब इस चीज़ की रिसर्च करी तो मुझे यूएसए चैनल के लिए एक ऐसा टॉपिक मिला जिसके ऊपर अगर आप फेसलेस यूट्यूब चैनल बनाते हो एआई का यूज़ करके तो आप लाखों रुपए महीने के कमा सकते हो। लेकिन आपको यहाँ पे एक चीज़ भाई ध्यान से समझनी है कि अगर आप सीरियसली में चाहते हो ना कि आप लाखों रुपए फेसलेस चैनल से कमाओ तो आपको उस कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। देखो, फेसलेस चैनल से पैसा कमाना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, लेकिन उन लोगों के लिए जिनके अंदर थोड़ी बहुत स्किल हो, जो लोग सीखने के लिए तैयार हो। अगर आप ये सोचते हो कि ये वीडियो देखकर जस्ट हमें कॉपी पेस्ट करना है, हमें अपना दिमाग यूज नहीं करना, कुछ नहीं करना पड़ेगा और हम पैसा कमा लेंगे, तो आप हंड्रेड परसेंट गलत हो। इस वीडियो में जो मेथड बताया गया है वो हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, लेकिन उन लोगों के लिए जो इस वीडियो को पूरा देखेंगे, समझेंगे और उसके बाद थोड़ा बहुत अपना दिमाग भी लगाएंगे कि हम इसे और बेटर किस तरीके से कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको फेसलेस चैनल कौन से टॉपिक पे बनाना है यूएसए के लिए और आपको कहां से वीडियोस लेनी है ताकि कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए, चैनल मोनेटाइज कैसे होगा, एडिटिंग कैसे करनी है। हर स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप पैसा कमाना चाहते हो इस मेथड का यूज करके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पूरी मोटिवेशन के साथ, एक अंदर से जोश के साथ कि आज कुछ नया सीख कर जाएंगे। तो दोस्तों यहां पे मैं आपको सबसे पहला स्टेप बताता हूं कि हमें किस टॉपिक के ऊपर हमें अपना फेसलेस यूएसए चैनल बनाना है। आपको पता होगा इंडिया में ज्यादातर लोग किस स्पोर्ट्स के लिए पागल हैं। आप कहोगे क्रिकेट, क्रिकेट के लिए लोग हद से ज्यादा पागल हैं। लेकिन जब हम यूएसए की बात करते हैं, यूएसए में जो सबसे ज्यादा जो पॉपुलर स्पोर्ट्स है वो है एनबीए, जिसमें बास्केटबॉल आता है। बास्केटबॉल के लिए लोग वहां पे पागल हैं। लोग बास्केटबॉल से रिलेटेड न्यूज देखना चाहते हैं, क्या चल रहा है बास्केटबॉल से रिलेटेड। लोगों के लिए बस वो चीज एक लगा लो पैशन है। तो आपको बास्केटबॉल न्यूज से रिलेटेड आपको क्या करना है, अपना एक यूएसए चैनल बनाना है। अब आप कहोगे मुझे नॉलेज नहीं है, सारा का सारा चीजें मैं आपको बताऊंगा कैसे काम करना है, कैसे चीजें करनी है। जस्ट आपको इस वीडियो को देखना, आइडिया लेना, ठीक है। जस्ट जो चीजें बताऊंगा ना, यूं मत सोचना कि भाई ये करेंगे तो इससे पैसा बन जाएगा, ये जस्ट एक आइडिया दे रहा हूं, उसके बाद दिमाग आपको थोड़ा बहुत लगाना पड़ेगा। तो यहां पे मैं आपको दिखाता हूं, एक चैनल मैंने निकाला, फीबा द बास्केटबॉल चैनल यहाँ पे है और इसके 2.8 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, बत्तीस हजार वीडियो डाल चुका है क्योंकि भाई न्यूज़ का है। और आप देखोगे यहाँ पे लास्ट 28 डेज में इसने लास्ट 30 डेज में चार सौ छप्पन वीडियोस डाली है, मतलब एक महीने में चार सौ छप्पन वीडियोस डाल दी और 34 मिलियन इसके सब व्यूज आए, आप सोच सकते हो। और टोटल 1.18 बिलियन व्यूज हैं, तो आप देख सकते हो कितने तगड़े लेवल का क्रेज है। मैं बोलता हूं अगर आपके चैनल पे ना 2-3 लाख व्यूज भी आने लग गए ना महीने के, तो आप उसी से 2-3 हजार डॉलर कमा लोगे। इतने तगड़े लेवल पे अर्निंग होती है यूएसए के अंदर। तो यहां पे मैं आपको दूसरा चैनल दिखाता हूं, गोल्डन हॉप्स नाम से चैनल है, इस पे 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, चौंतीस सौ इसने वीडियो डाली है और लास्ट 30 डेज में बहत्तर वीडियोस डाल के 8.24 मिलियन व्यूज़ हैं। अब आप इनको ये मत देखना भाई इतनी वीडियोस कैसे डाल पाएंगे। यहाँ पे क्या करना है, सारी की सारी चीज़ें इंटरनेट से हमें लेनी होती हैं, उसके बाद हम इस चीज़ को कर सकते हैं, लेकिन दिमाग लगाना पड़ेगा। इसके बाद एक और चैनल है बास्केट न्यूज़, यहाँ पे है और यहाँ पे आप देखोगे सिर्फ चौदह वीडियोस डाली हैं एक महीने के अंदर अंदर और 1.2 मिलियन यहाँ पे व्यूज़ है और टोटल तिरसठ मिलियन व्यूज़ हैं और सिर्फ और सिर्फ बारह सौ वीडियोज़ इन्होंने डाली है। तो ये भी एक चैनल है, ऐसा नहीं है ज़्यादा डालेंगे तभी होगा, अगर कम भी डालोगे, अच्छी क्वालिटी की डालोगे तो चैनल ग्रो हो जाएगा। ग्रो करने के लिए आपको लॉन्ग वीडियो के साथ साथ शॉर्ट वीडियो पे भी फोकस करना है। तो सबसे बेस्ट चैनल है यूएसए के लिए अगर आप फेसलेस चैनल स्टार्ट करना चाहते हो। इसके बाद बारी आती है हमारे दूसरे स्टेप की। आपको ये पता लग गया चैनल किस टॉपिक पे बनाना है, अब ये भी तो पता होना चाहिए ना हमें किस किस टॉपिक पे वीडियो बनानी है। टॉपिक्स का कैसे पता लगेगा, क्योंकि हमें बास्केटबॉल की नॉलेज नहीं है। उसके लिए मैं आपको सबसे बेस्ट तरीका बताता हूँ। आपको आना है गूगल के ऊपर और गूगल के ऊपर आने के बाद आपको लिख देना है बिंग और बिंग को ओपन कर लेना है। जैसे गूगल है वैसे ही बिंग भी एक सर्च इंजन है, ठीक है, जो यूएसए में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। हमारे इंडिया में तो चलो इतना नहीं होता, बट हाँ यूएसए में लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं आऊँगा, ये जो बटन है आप मोबाइल से भी कर सकते हो। इसके बाद सेटिंग्स पे आऊँगा और यहाँ पे आपसे कंट्री और रीजन, जैसे मेरा इंडिया सेलेक्टेड है तो यहाँ पे मैं एक बार इसको यूएस कर लूँगा, यूनाइटेड स्टेट्स कर लूँगा। तो गाइज इतना करने के बाद आपको एक सेटिंग और करनी है कि हमें यहाँ पे ये पता लग जाए कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड कौन-कौन सी यूएसए में ट्रेंड चल रहा है, कौन-कौन से टॉपिक ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, और जो टॉपिक ट्रेंडिंग में चल रहे होंगे अगर हम उन पे वीडियो बनाएंगे तो हमारी वीडियो वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो वो कैसे करना है, सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे आने के बाद हम यहाँ पे नीचे आएंगे, हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा पर्सनलाइज your feed का, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्पोर्ट्स पे आएंगे और यहाँ पे हम एन एफ एल, ठीक है, एन बी ए, इनको जो भी हम करेंगे जो बास्केटबॉल से रिलेटेड है उनको यहाँ पे ऐड कर लेंगे, ठीक है, ये भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इन दो को ऐड कर लिया, एम बी ए, एन बी ए और एन सी ए, ठीक है, इन दो को ऐड कर लिया। आप जिस भी स्पोर्ट्स पे काम करना चाहते हो उनको ऐड कर सकते हो, ठीक है। ये किया मैंने, यहाँ पे रिफ्रेश किया और मैं यहाँ पे अगर रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास थोड़े बहुत स्पोर्ट्स के आने लग गए। ये देखो, ये स्पोर्ट्स की आने लग गई। तो पहला तरीका तो ये है कि आपको ये सेटिंग करनी है, यहाँ से आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स का पता लग जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, आपको फिर से गूगल पे आ जाना है। गूगल पे आने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है ट्रेंड्स, ठीक है, वायरल टॉपिक्स फाइंड करने के लिए जिन पे आपको वीडियो बनानी है। गूगल ट्रेंड्स को खोल लेना है। यहाँ पे इंडिया की वजह, इंडिया की जगह हम सेम करेंगे, यहाँ पे यूएसए को सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ यूएसए कहाँ पे है, ये रहा, इसको सेलेक्ट कर लिया। ट्रेंडिंग नाउ पे क्लिक करेंगे। ट्रेंडिंग नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास ये सारा दिखा देगा कौन कौन सा ट्रेंड में चल रहा है यूएसए के अंदर, ठीक है। बाय रेलेवेंस पे आप जा सकते हो, ये चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो। इसके बाद एक्सप्लोर पे जा सकते हो और यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा स्पोर्ट्स, ठीक है, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड दिखा देगा। तो यहाँ पे भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड कौन-कौन सी चीज़ें चल रही हैं। देखो ई ए स्पोर्ट्स, ठीक है, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स को फाइंड करना चाहते हो। तो गाइज़ अब आपको पता लग गई दो वेबसाइट जहाँ से आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स को फाइंड कर सकते हो। अब बारी आती है कि हमें अपनी वीडियो के लिए स्क्रिप्ट कैसे बनानी है। तो आपको जहाँ से भी टॉपिक मिलेंगे, जैसे कि ये एक टॉपिक चल रहा है, तो मैं क्या करूँगा, इसका आर्टिकल खोल लूँगा। यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे आप देखोगे ये मेरे पास एक हेडिंग है इसकी, ठीक है, ये मैं ले लूँगा और इसके बाद इसको कहीं पे पेस्ट कर लूँगा। सपोज़ मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर लिया इस हेडिंग को, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास दो तरीके होंगे, या तो आप एक ही आर्टिकल या फिर अलग-अलग आर्टिकल सेम न्यूज़ का आप जगह-जगह खोल लो और उसके बाद जैसे कि ये लिखा हुआ है पूरा आर्टिकल, मैं इसको कॉपी कर लूँगा, यानी थोड़ा सा कहीं से कर लो, थोड़ा सा कहीं से, ऐसे कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक बार इस पूरे आर्टिकल को कॉपी कर लेता हूँ। तो गाइज इतना करने के बाद जब कॉपी हो जाएगा, आपको आना है चैट जीपीटी के ऊपर और यहाँ पे इस प्रॉम्प्ट को पेस्ट करना है। ये प्रॉम्प्ट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे हेडलाइन में जहाँ पेस्ट हेयर लिखा है, जो आपकी हेडलाइन होगी, मतलब मेन आपका जो होगा यहाँ पे, जैसे कि ये हेडलाइन है मेरी, ठीक है, इसको हमें क्या करना है, कॉपी करना है। देखो ये पूरी हेडलाइन है, अगर मैं आपको दिखाऊंगा जो मेन टाइटल होगा आपकी पोस्ट का, ठीक है, वो आपको यहाँ पे पेस्ट हेयर जहाँ पे लिखा होगा हेडिंग में, इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इसके बाद आउटलाइन में यहाँ पे आपको अपने आर्टिकल को पेस्ट कर देना है। ये मैंने गलती से कर दिया, इसको एक बार हम यहाँ पे कर देते हैं और इसको मैं यहाँ पे करता हूँ। और आउटलाइन में हम क्या करते हैं, जो हमारा बचा कुचा सारा आर्टिकल है इसको कॉपी कर देंगे, ठीक है। कॉपी करने के बाद ऐसे करेंगे, एंटर करेंगे, तो हमें क्या करेगा, इस आर्टिकल के लिए हमें यूट्यूब की स्क्रिप्ट दे देगा। देखो इसने टाइटल दे दिया हमारी वीडियो का, इंट्रो बता दी कि आपको म्यूजिक लगाना है, ठीक है, जो अब होस्ट होगा जो बोल रहा होगा, तो यहाँ पे इसने लिखा what's up basketball fans, welcome back to the channel, today we are diving into one of the hottest debates in the NBA world. तो इसने पूरी एक स्क्रिप्ट लिख दी, सेक्शन वन में क्या होगा, सेक्शन टू में क्या होगा, ठीक है, मतलब पूरी प्रॉपर इसने एक स्क्रिप्ट लिख दी। अब हमें क्या करना है, अब देखो यहाँ पे हमारा जो तीसरा स्टेप होगा वो होगा इस स्क्रिप्ट को ऑडियो में कन्वर्ट करना। उसके आपके पास देखो दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन जो मैं सजेस्ट करूंगा, जो हमेशा ऑल the एक होता है ना टॉप पे रहना, जिससे बेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता, वो है अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करना। देखो भाई अगर टैलेंट नहीं है लेकिन लाखों रुपए कमाना चाहते हो तो पॉसिबल नहीं होगा, सिंपल सी बात है, साफ कहना सुखी रहना। देखो सिंपल सी चीज़ है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हाँ भाई आपके अंदर स्किल नहीं है आप करोड़पति बन जाओगे, ऐसा नहीं होगा। अगर आप यूएसए चैनल पे काम करना चाहते हो और आप देख के पढ़ नहीं सकते हो एटलीस्ट स्क्रिप्ट को, तो आप भूल जाओ आप लाखों कमाओगे। सबसे पहली चीज़ तो ये है, ठीक है, जो मैं सजेस्ट करता हूँ कि जो आपने ये बनवाया स्क्रिप्ट, इसको मोबाइल में किसी रिकॉर्डर से आपके पास माइक हो, आपको इसे बोलना है और पढ़ना है, ठीक है, पूरा तरीके से पढ़ना है, ऐसा नहीं जैसे बुक पढ़ते हैं वैसे पढ़ रहे हो, पूरा उससे, जैसे कि what's up guys, welcome back, welcome to the channel, today we are diving into one of the hottest debate in the NBA world, इस तरीके से, ठीक है। अगर आप ये चीज़ नहीं कर सकते हो तो मैं आपको दूसरा ऑप्शन देता हूँ, आपको आना है इलेवन लैब्स के ऊपर, ठीक है। अब मैंने इस वीडियो को जहाँ से रिसर्च किया, मुझे जहाँ से पता लगा, ठीक है, मैं आपको सीधा बता देता हूँ। उस बंदे ने बोला था कि अगर आप इसका फ्री वर्जन यूज़ करोगे इलेवन लैब्स का, आपका चैनल मोनिटाइज नहीं होगा, अगर आप पेड वर्जन यूज़ करोगे तो उससे हो जाएगा। तो देखो मुझे नहीं पता होगा नहीं होगा एआई से, लेकिन मुझे इतना पता है कि अगर ओरिजिनल वॉइस आप अपनी यूज़ करोगे तो भाई उससे हो जाएगा। अंदर आ गए, यहाँ पे मैं नील की वॉइस ले रहा हूँ, जनरेट पे क्लिक करूँगा तो पूरा ये जनरेट हो जाएगा। मैं छोटा सा पार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये होने के बाद आपको यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, सिंपल सा प्रोसेस है, डाउनलोड हो गया। अब बारी आती है हमारे नेक्स्ट स्टेप की। अब हमें क्या करना है, अब बारी आएगी कि भाई हमें इमेजेस चाहिए और हमें वीडियोस चाहिए ताकि हमारी वीडियो बन सके, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो आपको गलती नहीं करनी। यूट्यूब पे आपको एक चैनल मिलेगा एनबीए का, जो कि ऑफिशियल चैनल है। लोग क्या करते हैं, यूएसए का फेसलेस चैनल बनाते हैं जब फुटबॉल के लिए, यहाँ से ऑडियो वीडियो उठा लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, जो यूट्यूब की कॉपीराइट स्ट्राइक आती है ना, जब भी कोई ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करता है उसकी एक आईडी बन जाती है वहाँ पे, ठीक है, कॉपीराइट स्ट्राइक की एक आईडी बनती है उस कंटेंट की। अगर आप उस कंटेंट को एज it is उठा के अपलोड करोगे तो हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक आएगा। लेकिन अगर आप उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हो, उसको यूज़ करने का तरीका सीख लेते हो, तो आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। वो तरीका क्या है वो मैं आपको एडिटिंग पार्ट में बताऊंगा इस वीडियो के, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, ये ऑडियो और वीडियो कहाँ से मिलेंगी, ठीक है। जैसे आपने वेबसाइट खोली जहाँ से आर्टिकल लिया, आप उनकी इमेजेस को ले सकते हो, बहुत सारी इमेजेस डाउनलोड कर लो अपने आर्टिकल से रिलेटेड वेबसाइट, न्यूज़ वेबसाइट्स पे जाके, यहाँ से आपको इमेजेस मिल जाएंगी। और उसके लिए कि आपको कहाँ कहाँ से आप कौन कौन से चैनल्स का यूज़ कर सकते हो अपने लिए वीडियो लेने में, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज़ ये चार चैनल्स हैं जिनसे आप अपनी वीडियो के लिए वीडियोज़ ले सकते हो। तो यहाँ पे देखो पहला चैनल ये है, ठीक है, दूसरा चैनल यहाँ पे ये है, ठीक है, और तीसरा चैनल ये है, और चौथा चैनल ये है। आप कभी भी एनबीए से मत लेना, अदरवाइज़ आपको कॉपीराइट स्ट्राइक आएगी ही आएगी। अब इसके बाद बारी आती है एडिटिंग पार्ट की, ठीक है। आपको जो आपने इमेजेस ली, आपने वीडियो ली, और जो आपने ऑडियो खुद से रिकॉर्ड करी है इलेवन लैब से करवाई, वो आपकी चॉइस है, मैंने आपको सच्चाई बता दी। अब उनको कंबाइन कैसे करना है ताकि आपको कॉपीराइट स्ट्राइक ना आए, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही आसान प्रोसेस है, ध्यान से देखना, कुछ टिप्स हैं जिनका यूज़ करके आप ये चीज़ कर सकते हो। तो गाइज एडिटिंग करने के लिए आपको आ जाना है कैपकट पे, चाहे आप लैपटॉप पे ओपन करो या मोबाइल पे। बहुत ही फ्री का सॉफ्टवेयर है और बहुत ही ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है वीडियो एडिटिंग के लिए। आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है तो यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक करके भी कर सकते हो, मोबाइल पे भी सेम ऑप्शन रहेंगे। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ, जितनी भी वीडियोज़ हैं, इमेजेस हैं, मैं सभी को पहले इंपोर्ट कर लेता हूँ।
तो गाइस सभी फाइल्स को इंपोर्ट करने के बाद आपको सबसे पहले अपनी ऑडियो को यहाँ पे नीचे ले आना है, ठीक है। ऑडियो को नीचे ले आए, आपको लगता है कि अगर आपने खुद रिकॉर्ड करी है और आपको लगता है कि आपने बीच में कहीं गलती कर दिया, स्पेसेस हैं, तो आप जहाँ पे भी गलती है, स्पेस है, वहाँ पे कर्सर को इसको लेके जाना और यहाँ पे कट का ऑप्शन होगा, इसको कट करना। जहाँ तक भी गलती है या स्पेस कुछ हो, ज़्यादा साइलेंट हो, वहाँ पे ले जाके इसको छोड़ना और यहाँ पे कट कर देना, ठीक है। बीच वाले पार्ट को यहाँ से डिलीट कर देना जो आपके काम का ना हो, और इसको ऐसे कर लेना। इस तरीके से आपको ऑडियो में से गलतियों और स्पेसेस को निकाल देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो भी वीडियो आपने ली उसको यहाँ पे डालना है। अब आपको देखो पूरी वीडियो को यूज़ नहीं करना, अगर आप करोगे तो भाई आप अपने लिए पूरा पंगा लेने वाला काम कर रहे हो। तो आपको क्या करना है, वीडियो के बीच में से पार्ट्स को लेना है। जैसे कि ये पार्ट है, मैंने इसको ले लिया यहाँ से और मैंने सपोज पाँच सेकंड का पार्ट लेना है, पाँच से सात सेकंड से ज़्यादा आपको पार्ट नहीं लेना। ये मेरा एक पार्ट हो गया, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, और ये वाला मैंने रिमूव कर दिया। फिर पाँच सेकंड का पार्ट बीच में से पाँच सात सेकंड का और ले लिया। एक वीडियो में से मैंने फिर ये रिमूव कर दिया, इधर का ये बाकी का मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। इसमें से बीच में से पाँच सात सेकंड का पार्ट फिर ले लिया, ठीक है। इसको मैंने कर दिया डिलीट बाकी को, यानी एक वीडियो में से बीच बीच में से पाँच से सात सेकंड्स के पार्ट ले लिए। उसके बाद बारी आती है हमारी दूसरी वीडियो की, ठीक है। ये दूसरी वीडियो मैंने ली, इसमें से भी मैं क्या करूँगा, ये मैंने आगे का डिलीट कर दिया, पाँच से सात सात सेकंड का इसका ले लिया, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ करनी है जो मैं करनी भूल गया, ये जो ऑडियो होगी ना वीडियो की, इसको यहाँ से बिल्कुल ख़त्म कर देना है। ऐसे ही इसकी ऑडियो हम यहाँ से ख़त्म कर देंगे कि ओरिजिनल ऑडियो नहीं रखेंगे। ऐसे ही इसमें से मैं बीच बीच में से पार्ट्स निकाल लूँगा, बीच बीच में से काट कर, जैसे कि यहाँ से, और इसको मैं यहाँ पे इस वाले पार्ट को हटा देता हूँ। मतलब सीरियल में नहीं लेना, बीच बीच में से वीडियो में से पार्ट्स बना लेने हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने ये ले लिया, ऐसे कर करके मैं वीडियोस में से पार्ट्स ले लूँगा। मतलब एक वीडियो पूरी नहीं डालनी तो आपको कॉपीराइट आ जाएगा, ठीक है। कॉपीराइट से बचना है, एक वीडियो में से छोटे छोटे पाँच पाँच सेकंड के पार्ट एक कहीं से एक बीच में से ऐसे ले लिया। अब इसको एक पार्ट को मैं इसके बीच में डाल देता हूँ, ठीक है, इस पार्ट को मैं इसके बीच में डाल देता हूँ। इस तरीके से मैं इसको एडजस्ट कर लूँगा। अब हमने इमेजेस भी करी थी, बीच बीच में मैंने सपोज़ ये इमेज भी डाल दी, ठीक है, फिर मैंने यहाँ पे ये इमेज डाल दी, ठीक है। इस तरीके से मैं इसको मैनेज कर लूँगा, बीच में ये वाला पार्ट डाल दिया। तो ऐसे कर करके हम अपनी ऑडियो में वीडियो को सेलेक्ट वो कर लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद अभी एडिटिंग ख़त्म नहीं हुई, यहाँ पे इफेक्ट्स पे जाना है, बहुत सारी तरह के इफेक्ट मिलेंगे। पहली वीडियो पे ये इफेक्ट डाल दिया, ठीक है, यहाँ पे वीडियो इफेक्ट पे जाएंगे, लाइट इफेक्ट होगा, ठीक है, दूसरी वीडियो पे ये डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे रेट्रो इफेक्ट्स हैं, ठीक है, ये नॉइस वाला इफेक्ट होता है, ये डाल दिया, ठीक है। मतलब बीच बीच में सारी वीडियोस पे आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई इफेक्ट अप्लाई कर देना है, जिससे क्या होगा, आपकी कॉपीराइट आने की संभावना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इस तरीके से मैं सारी जगह कोई ना कोई अलग अलग अच्छे अच्छे इफेक्ट डाल दूंगा। तो यहाँ पे जैसे कि मैं ये आया, ये वाला डाल दिया, ठीक है, फिर उसके बाद मैंने ये वाला डाल दिया, ये मेरे इफेक्ट्स हो गए।
उसके बाद क्या करना है, ये जैसे दो वीडियोज़ हैं बीच में, इनमें ट्रांजिशंस डाल सकते हो। जैसे कि ट्रांजिशन पे गया ओवरले, ठीक है, कुछ भी डाल दिया, ये वाली ट्रांजिशन हो गई। इसमें लाइट इफेक्ट होते हैं, ये वाली हो गई। अगर आप प्ले करके देखोगे तो मैंने यहाँ पे ऑडियो बंद करी हुई है, तो आप देखोगे कुछ इस तरीके की ये वीडियो बन रही है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ये देखो, ठीक है, ये आ गई। और इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, ये देखो ये अपने आप आगे आ जाएगी। मैं इसको थोड़ा सा फ़ोटो को आगे कर देता हूँ, ये देखो, ठीक है, इस तरीके से ये आपकी एक बहुत बढ़िया वीडियो बन के तैयार हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, ऐसी वीडियोस बनानी है, चैनल पे डालना है। अगर खुद की आवाज़ में करोगे तो मोनिटाइज भी हो जाएगा। वीडियो के लास्ट में एक ज़बरदस्त चीज़ बता के जाता हूँ, कोई बेवकूफ़ तो है नहीं, सीधी सी बात बताऊँ कि आप कुछ भी डाल दोगे तो उस पर व्यूज़ आने लग जाएंगे। आपको यहाँ से क्या ध्यान रखना है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था, अपना दिमाग ज़रूर लगाना है कि जो भी न्यूज़ डालोगे ना उसका एक मतलब होना चाहिए। ऐसा ना हो कि कुछ भी डाल दिया, है ना, क्योंकि देखने वाले तो इंसान है, देखने वाले पागल तो है नहीं। अगर आप हिंदी में न्यूज़ देखते हो और पता है सामने से बंदा कुछ भी बोले जा रहा है तो आप दोबारा नहीं देखोगे ना। सेम चीज़ है, आपके कंटेंट में वैल्यू होनी चाहिए जो आप डाल रहे हो, चाहे एआई से बुलवा रहे हो, चाहे खुद कर रहे हो, चाहे चैट जीपीटी का यूज़ कर रहे हो या खुद से स्क्रिप्ट लिख रहे हो, मतलब वैल्यू हो। इस वाली चीज़ में इतनी पावर है ना, अगर आप स्टार्ट करोगे इस पर चैनल, मैं कह रहा हूँ आप बैठे खाओगे। बहुत पैसा है भाई इस फील्ड में, लेकिन मेहनत भी है, स्टार्टिंग में मेहनत है। आप इंडिया में जितनी मेहनत करते हो ना चैनल को ग्रो करने में, उसकी अगर आधी भी यूएसए के लिए कर लो ना तो आपको वो बैठा खिला देगी। यूएसए की ऑडियंस में इतनी पावर है। अगर कोई क्वेश्चन है कमेंट करके पूछ सकते हो, और इसी तरह की और वीडियोस के लिए भाई को फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर कर देना भाई, बहुत मोटिवेशन मिलती है आपके एक लाइक से। मिलता हूँ आपसे जल्दी एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, बाय बाय, जय श्री राम।